पाओगे?
हाँ पत्थर चलते थे भाई, पत्थर चलते थे।
नहीं मैं कह रहा वो नहीं कहता हूँ वहां पे केवल अडानी जी अडा, एक मिनट एक मिनट हमारी बात सुनिए।
वहां दिन दहाड़े पत्थर चलते थे, लोगों को दिन दहाड़े मार दिया जाता था, गोली चलती थी, आतंकवादियों का वहां पहरा रहता था।
वहां पे वहां पे केवल एक एक मिनट दिखता है।
हाँ।
मैं कह रहा हूँ कि वो कल भी सब पे भारी था वो आज भी सब पे भारी है और बच्चा बच्चा जानता है कि वो mukhtar ansari है।
हम्म ये क्या स्वाभाविक मौत होती? क्या जेल में जितने लोग बंद रहते हैं क्या उनको कभी हार्ट अटैक से मौत नहीं होती?
चलो।
क्या बात कर रहे हो आप?
नहीं किस नहीं किसको किसको नहीं किसको हार्ट अटैक आई आप ये बताइए।
क्या बात कर रहे हो आप? हाँ।
किसको हार्ट अटैक आई?
हम्म।
उनके अलावा किसको आई आप बताइए। अब यही है कि लश्कर भी तुम्हारा सरदार भी तुम्हारा तुम सच को झूठ लिख दो अखबार भी तुम्हारा। बिल्कुल।
माफियाओं से आप लोगों को जो है इतना प्रेम क्यों?
बिल्कुल बिल्कुल मैं आपके बात नहीं नहीं मैं बिल्कुल कि अगर दूसरे मतलब उसमें पक्ष में है तो वो माफिया है।
जो लोगों को मार देता है, जो लोगों को काट देता है।
अगर यही afzal ansari और अतीक अहमद ये जितने भी मर गए हैं अगर ये सारे अगर उनसे भाजपा में आ जाए पार्ट साफ हैं। मैं कह रहा हूँ पार्ट साफ हैं एकदम।
mukhtar ansari जो है दस साल तक कब्र में जिंदा रहेगा। मैं नहीं कह रहा हूं, उनके भाई जो है afzal ansari यह कह रहे हैं कि mukhtar ansari को जब भी ज़रूरत पड़ेगी उनको कब्र से निकाला जाएगा, उनका पोस्टमार्टम कराया जाएगा और ये पता लगाया जाएगा क्या वाकई उनको जो है स्लो पॉइजन से मारा गया है या वाकई उनको हार्ट अटैक आया है। जिस तरह से afzal ansari जो है लगातार योगी सरकार पर फायर है, शासन प्रशासन पे फायर है, कुछ लोग मसीहा बता रहे हैं तो कुछ लोग माफिया बता रहे हैं, लेकिन हमारे साथ एक ब्राह्मण युवक है, ब्राह्मण युवा है। क्या नाम हुआ भैया आपका?
शिव कुमार तिवारी।
शिव कुमार तिवारी। एक mukhtar ansari जो मुस्लिम है, ये कहा जाता है हिंदू मुस्लिम कभी एक नहीं हो सकते, भाई भाई नहीं हो सकते। आप जो है उसको मसीहा बनाने पर तुले हुए हैं, क्यों?
हम
आपको क्या कृष्णा हत्याकांड याद नहीं है?
हाँ
जो वो एक परिवार को मार देता है, एक परिवार की मौत हो जाती है, कोर्ट जो है सजा सुनाती है, आपको ये सब नहीं दिखता है? आप उसको जो है मसीहा बना रहे हैं।
हमें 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 दिखता हमें दिखता है।
हाँ।
मैं कह रहा हूँ कि वो कल भी सब पे भारी था वो आज भी सब पे भारी है और बच्चा बच्चा जानता है कि वो mukhtar ansari है।
हम्म।
अगर आप ये बताइए अगर वो माफिया होता तो सात बार का विधायक बनता?
हाँ। हाँ। हम्म।
आप बताइए सात बार का विधायक बनता?
अरे हाँ।
उसे जनता ने चुना। अगर वो माफिया होता हमारे यहाँ कई माफिया पड़े हुए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमारे बलरामपुर जिले में कई माफिया पड़े हुए हैं जो बोल रहे हैं ब्राह्मणों का जनियो तोड़ तोड़ के मारूंगा।
हाँ।
मैं नाम तो नहीं लूंगा व्यक्तिगत नाम किसी का नहीं लूंगा वो कह रहे हैं लेकिन वो आज तक कभी चुनाव नहीं जीते।
हम्म। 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 एक बात बताइए, योगी सरकार, योगी सरकार अब आई है, कह रही है जितने भी माफिया हैं उनको मिट्टी में मिला देंगे, उनको धराशाही कर देंगे, यानी कि जो माफिया है उसको प्रदेश से वो भाग जाएगा या तो छोड़ देश छोड़कर भाग जाएगा, माफिया इस देश में नहीं रहेगा।
हाँ।
क्या आपको ये खल रहा है कि एक माफिया चला जा रहा है?
बिल्कुल।
माफियाओं से आप लोगों को जो है इतना प्रेम क्यों, जो लोगों को मार देता है, जो लोगों को काट देता है?
बिल्कुल बिल्कुल मैं आपके बात नहीं नहीं मैं बिल्कुल बिल्कुल मैं आपके बातों से सहमत हूँ लेकिन आप ये बताइए जो ये कह रहा है मैं नाम नहीं लूंगा फिर उनका जो कह रहा है कि माफिया को निकाल दूंगा वो खुद माफिया है।
हाँ। हम्म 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 हम्म
मैं कह रहा हूँ वो खुद माफिया है।
हम्म
अगर वो माफिया ना होता तो आज जितने भी ब्राह्मण और या दलित समाज कितना सताया जाता है ब्राह्मणों को, ये आपको नहीं पता है। मुसलमानों कितना, अगर मुसलमानों से भैया इतनी नफरत है तो काहे नहीं पाकिस्तान भेज दे रहे हो आप? है हिम्मत आप में भेजने की? तो ठीक है, एक बात बताइए कि मुसलमानों का वोट उन पर भारतीय जनता पार्टी पे नहीं जाता है?
हम्म
आपके कहने का मतलब मुसलमान बिल्कुल सपोर्ट नहीं करते हैं। आपके कहने का मतलब यही हुआ कि मुसलमान भाई ब्राह्मणों का सपोर्ट नहीं करते हैं।
अच्छा, एक बात बताइए, जब वो लोगों को मार देता था, बंदूकों के दम पर लोग बताते हैं कि उसके खिलाफ जो भी मारता था उसको धमकी देता था, मरवा देता था, हत्या करवा देता। बताइए, कोई अब मान लीजिए कोई वोट ना देना चाहे, उस समय स्थिति परिस्थिति रही हो ऐसी कि भाई वोट देना पड़ता हो, लोगों को डरा धमका के लेता रहा हो, वो जेल में अखिलेश यादव बसपा, हाँ।
अरे भैया हमारे उत्तर प्रदेश में वही वही नहीं वही नहीं, एक से एक माफिया पड़े हैं।
हम्म।
लेकिन वो माफिया क्या है कि अगर दूसरे मतलब उसमें पक्ष में है तो वो माफिया है। अगर यही afzal ansari और अतीक अहमद ये जितने भी मर गए हैं, अगर ये सारे अगर उनसे भाजपा में आ जाए, पार्ट साफ हैं। मैं कह रहा हूँ पार्ट साफ हैं एकदम, बिल्कुल पार्ट साफ हो जाएंगे, चाहे जो हो।
पाक साफ हो जाएंगे,
अगर हम हैं, हम हैं इतना बोल रहे हैं, अगर हम भाजपा कल से ज्वाइन कर लें तो बिल्कुल हम पाक साफ, हम कुछ बोलबे नहीं किए, हम कुछ बोलबे नहीं किए सीधा।
चाहे, हाँ। हम्म। तो आप ब्राह्मण होकर के एक माफिया की हितैषी क्यों कर रहे हो?
अच्छा तो एक बात बताइए आप, जितने भी इसमें भाजपा में भ्रष्टाचारी हैं, एक भी एक को जेल हुआ है? एक भी विधायक सांसद किसी को एक बार जेल हुआ
योगी सरकार तो कहती है जीरो टॉलरेंस सरकार है, कहती तो है जीरो टॉलरेंस।
क्या? तो किसी को जेल, किसी को जेल डाला? अरे एक से एक माफिया बैठा।
माफिया को तो मिटा रही है, माफियाओं को मिटा रही है।
अरे भैया सबसे बड़ा माफिया तो हमारे उत्तर प्रदेश में बैठा है वही, तो उसको मिटाएं, उसको मिटाने वाला कोई है?
हम्म।
अब यही है कि लश्कर भी तुम्हारा, सरदार भी तुम्हारा, तुम सच को झूठ लिख दो, अखबार भी तुम्हारा, रात दिन ये झूठी खबरें पड़ती हैं, सुबह वही छाप देती है। भारतीय जनता पार्टी की नीति यही है।
यही नहीं थी।
और वो मरा तो उसका मेन मकसद है कि जांच पड़ताल होनी चाहिए। एक बात बताओ, जो इतना कत्ल किया आप कह रहे हैं, इतना लोगों को मारा, एक लोग को मारा, दस लोग को मारा, बीस लोग को मारा, तब उसको हार्ट अटैक नहीं आया, और उसके बाद में जेल जाने के बाद में हार्ट अटैक आ गया। भाई जब उसको दस दस और बीस बीस, आप ही खुद ही बता रहे हो कि दस दस बीस बीस लोगों को मार देता था, बंदूक दे के वोट लेता था, तब उसको हमदर्दी नहीं आया और उसको हार्ट अटैक नहीं।
मैं नहीं कह रहा हूँ, ये लोग कर रहे हैं, ये लोग वो, वो परिवार अपना दर्द बयां कर रहा है जिन परिवारों पर ये बीती है।
आप
शायद आप उनका दर्द नहीं सुने हैं जो उनके गांव के आसपास के लोगों को कैसे दिन दहाड़े जो है।
मैं फिर मैं कहता हूँ, मैं दर्द मैं दर्द समझ रहा हूँ, लेकिन तब जब इतने लोगों को मारा तब उसको हार्ट अटैक नहीं आया, क्या उसको हार्ट अटैक आ सकता है ऐसे आदमी को जो दस दस बीस बीस आदमी को मार दिया?
हाँ। हम्म। भाई एक उम्र हो जाती है, एक उम्र हो जाती है जिसका लगातार मोरल डाउन, जिसको लगातार जो है आ, प्रशासन द्वारा जो है लगातार जेल में रखा जा रहा है, उसका मोरल डाउन जो लगातार खुलेआम घूमता हो, अपना रौब जमाता हो, अब रौब ना जमा सकता हो, योगी सरकार माफियाओं को खत्म कर रहा, सोचा अब मेरी भी मैं, मैं भी खत्म हो जाऊंगा, इस डर से जो है वो उसको हार्ट अटैक आ गया हो। ये क्या स्वाभाविक मौत होती? क्या जेल में जितने लोग बंद रहते हैं क्या उनको कभी हार्ट अटैक से मौत नहीं होती?
चलो
क्या बात कर रहे हो आप?
नहीं किस नहीं किसको किसको नहीं किसको हार्ट अटैक आई आप ये बताइए, किसको हार्ट अटैक आई, उनके अलावा किसको आई आप बताइए।
क्या बात कर रहे हो आप? हाँ। हम्म। हार्ट अटैक किसी को आए नहीं, आपने कभी रिपोर्ट देखी नहीं, अखबार आप नहीं पढ़ते हो, कहाँ देखते हो, कहाँ दे, देखते हो तो आप बताते हैं मुझे, आप देखते तो मुझे बताते हैं।
नहीं किसको नहीं आप नहीं नहीं मैं बिल्कुल रिपोर्ट देख नहीं नहीं मैं देखता हूँ, पढ़ता हूँ, पढ़, पढ़ता हूँ, पढ़ता हूँ बस, केवल आप आज तक का देखते हो, आप आज तक का देखते हो, और मैं आज तक का कभी नहीं देखता क्योंकि वो बिकी हुई है, और शायद आप भी बिके हुए हो, आप भी बिके हुए हो।
हम्म हाँ हम्म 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 हम्म
आपने कभी दिखाया खबर, सच्चाई खबर आज तक दिखाया आपने?
हम्म हम्म। क्या सच्चाई, क्या स, क्या सच्चाई है इसमें?
बिल आप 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 केवल, मैं आपके बात, आपके बातों से हमें लग रहा है, आपके बातों से लग रहा है या तो आप या तो आपने भाजपा को, आपको भाजपा पैसा दी होगी, सीधा आपके बयान।
कोई माफिया मर गया, कोई माफिया मर गया, प्रशासन कह रही है जो है, हाँ प्रशासन, हाँ हम्म हम्म भाजपा मुझे पैसा, अच्छा अच्छा, आप लोग लोकतंत्र की बात करते हैं, अगर जो है कोई सा आपके पक्ष में बात करे तो दलाल नहीं है, कोई आपके पक्ष में बात करे तो दलाल नहीं है, कोई जो है सच्चाई बात करे तो उसे दलाल बताते हैं, कोई सच्चाई की बात करते दलाल करा।
हाँ बिल्कुल, आपने गरीबों को नहीं नहीं आप आप ग्रामीण नहीं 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 एक नहीं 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 एक एक बात बताइए, आप क्षेत्रीय जाकर एक एक मिनट एक मिनट, मैं मैं कह रहा हूँ आप क्षेत्रीय क्षेत्रीय जाके किसी का रिपोर्टिंग किया आज तक?
हम्म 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 हम्म
क्षेत्रीय किसानों से पूछे, अरे प्रधानमंत्री जी ने क्या कहा था कि किसानों की आय दुगनी हो जाएगी, आय दुगनी हो जाएगी, कहा था कि नहीं कहा था?
हम्म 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 कहाँ था प्रधान?
आप ये बता दो, नहीं बता दो तो नहीं कहा था, कहा था किसकी?
हम्म हम्म कहाँ था प्रधानमंत्री जी? हाँ। हम्म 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 हम्म
हाँ कहाँ आय दुगनी हुई भैया? आपकी आय दुगनी हो गई होगी, आपकी आय दुगनी हो गई, लेकिन हमारा तो अभी नहीं हुई भैया।
हम्म हम्म
उन्होंने कहा था कि चौदह लाख चौदह लाख पंद्रह लाख रुपए खाते में आएंगे, आए एक रुपया किसी के, किसी के खाते में आया?
हम्म वो तो अमित शाह कह रहे थे जुमला है, उसको छोड़ दीजिए।
तब वही तो जुमला साबित हो गया।
हम्म
अब इनकी जुमला का नाम उल्टा रख दिए गारंटी, तो जुमला पे तो आदमी भरोसा कर लिया जनता, लेकिन अब गारंटियों पे भरोसा नहीं करने वाली है।
हम्म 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 एक माफिया के घर जो है, एक
बहुत हुई महंगाई की मार, नहीं चाहिए भाजपा सरकार।
भाजपा से इतनी नफरत, पांच किलो राशन आपको नहीं चाहिए, किसान सम्मान निधि आपको नहीं चाहिए, गैस सिलेंडर का फ्री कनेक्शन नहीं चाहिए, राम मंदिर बीजेपी ने कहती मैं बनवाई, धारा 370 जिसको कभी कोई छू नहीं सकता उसको जो है हटवाया।
बिल चलो ठीक है, नहीं बिल्कुल मैं कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं प्रधानमंत्री जी को, एक मिनट एक मिनट, मैं कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं, अच्छा बस एक मिनट, आप कश्मीर में आपकी इतनी हिम्मत है कि ले सकते हैं जमीन?
हम्म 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 क्यों क्यों?
एक गज लेके दिखाइए, आप ले पाओगे? आप आपके इतनी हिम्मत है, हिम्मत है ले पाओगे?
हाँ वहां पत्थर चलते थे भाई, पत्थर चलते थे वहां, दिन दहाड़े पत्थर चलते थे, लोगों को दिन दहाड़े मार दिया जाता था, गोली चलती थी, आतंकवादियों का वहां पहरा रहता था।
नहीं, मैं कह रहा वो नहीं कहता हूं, वहां पे केवल अडानी जी, अडा, एक मिनट एक मिनट हमारी बात सुनिए, वहां पे वहां पे केवल एक एक मिनट, आप वहां पे केवल अडानी जी और अंबानी जी ले सकते हैं, आपकी इतनी हिम्मत नहीं है कि आप वहां पे एक गज जमीन ले लो।
हम्म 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 नहीं ले सकते।
आपकी है हिम्मत लेने की? आपकी हिम्मत है लेने की? बताओ आप। बिल्कुल। और जो पाँच किलो राशन वाली बात कर रहे हैं, मैं प्रधानमंत्री जी को पाँच किलो नहीं दस किलो राशन देता हूँ, जा, जाकर खा के दिखाए हो एक महीने में।
हम्म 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 मतलब ये सब योजनाएं आपको नहीं चाहिए। आ, मोदी जी भाजपा ही कहते हैं लेते भी हैं गरियाते भी हैं, भाजपा ही कहते हैं लेते भी गरियाते भी हैं।
हम हमें भैया रोजगार चाहिए, हमें हमें रोजगार हमें रोजगार चाहिए। क्या हम तो कुछ नहीं लेते हैं भैया।
हाँ हम्म नहीं लेते हो तो आपकी करती सरकार की योजना आप लीजिए या ना लीजिए, आपके पास पर्याप्त होगा, आपके पास पर्याप्त होगा, आप अमीर आदमी होंगे, नहीं लेते होंगे।
तब पाँच किलो, मैं तो वही तो कह रहा हूँ, मैं तो वही, मैं उतना उतना भगवान ने उतना भगवान ने हमें दे रखा है कि हम खा लेंगे, मांगने की जरूरत नहीं।
हाँ हम्म
लेकिन मैं प्रधानमंत्री जी को कहता हूं कि पाँच किलो राशन हम दे, देते हैं आपको और खा कर दिखाइए आप।
हम्म हम्म हम्म
बस यही दो हज़ार के लालच में और पाँच किलो राशन के चक्कर में जनता को गुमराह कर रही है।
हम्म केवल गुमराह किया जा रहा है।
ये कर रहे हैं कि मतलब अगर ये गरीब किसान का लड़का अगर पढ़ेगा तो हमसे सवाल पूछेगा।
हम्म
अट्ठारह परसेंट जी उस पर टैक्स लगाने की शिक्षा पे क्या ज़रूरत थी, क्या ज़रूरत थी आप बताइए।
जो अभी शिक्षा पे 18 परसेंट टैक्स लगा हुआ है, क्या ज़रूरत थी?
हम्म।
वर्तमान सरकार यही तो चाहती है कि अगर गरीब का लड़का पढ़ जाएगा तो हमसे सवाल पूछेगा, कितना बजट आया, कितना क्या हुआ, कितना काम हो रहा।
हम्म। हम्म।
ये वही बात कहा गया है कि मतलब उनके
अच्छा, mukhtar ansari के जनाजे में जब afzal ansari पहुंचते हैं, वहां पर जो आर्यका dm akhauri होती हैं, उनसे तीखी बहस होती है, इस पर आप क्या सोचते हो?
हाँ। हाँ। तीखी बहस इसलिए हुई थी।
हम्म।
एक बात बताइए, अगर आपके हमारे यहाँ क्या होता है कि जब चाहे जो चाहे जितना आदमी आए, मिट्टी दिलाने की रोक नहीं है, लेकिन वो कह रहे थे सिर्फ एक आदमी।
हम्म। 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 हम्म।
आप बताइए सही हो रहा था कि गलत? सही हो रहा था कि कह रहे थे केवल सिर्फ एक आदमी जाएगा मिट्टी दिलाने।
हम्म। हम्म। आप बताओ, मैं आपसे जानना चाहता हूँ, आपकी क्या राय है?
तो बिल्कुल नहीं, हमारी तो राय यही है कि भाई जो करा वो सही किया भाई।
हम्म। हम्म।
हाँ, वो इसी के लायक थी।
सही किया। हम्म।
हाँ,
भाई उन्होंने कहा कि धारा 144 लागू।
धारा 144 लगा हुआ है, मैं मानता हूँ शोर शराबा नहीं होना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब वो फुल प्रशासन के साथ में जा रहे थे, उनको क्या दिक्कत थी, क्यों रोक रोका जा रहा था?
हम्म। हम्म।
आप बताइए क्यों रोका जा रहा था उनको?
हम्म।
तो ये सब कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी की चुप्पी है और जनता समझती है कि 2024 में उनका पट्टा साफ है।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी का 2024 में एकदम पट्टा साफ है।
mukhtar ansari के बारे में आप ब्राह्मण और क्या जानते हो?
हम mukhtar ansari के बारे में यही जानते हैं कि जो उनके साथ हुआ गलत हुआ या सही हुआ ये तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन उसके पीछे जांच होनी चाहिए भाई, क्योंकि जो दस बार और दस आदमी को बीस आदमी को इतने लोगों को मारा, आप बता रहे हैं कि ज़बरदस्ती बंदूक दे के वोट ले ले, ले लेता था, उसको आज तक हार्ट अटैक नहीं आया, जेल गया तो ऐसे हार्ट अटैक कैसे आ गया?
हम्म।
उसके पीछे आ, मतलब जांच होनी चाहिए। बस हमारी यही गुहार है सरकार।
आप लोगों की मांग है जांच होनी चाहिए। क्या नाम बताया आप सुनना?
बिल्कुल बिल्कुल। मेरा नाम है शिव कुमार तिवारी, मैं बलरामपुर से आता हूँ।
अभी हमारे साथ खास बातचीत कर रहे थे शिव कुमार तिवारी, जो है mukhtar ansari मामले में इन्होंने जो बयान दिया है, आप कितना सहमत हैं, कितना असहमत हैं, हमें अपनी राय जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।